गुड इवनिंग कैसे हैं आप सब? Vibrant e-learning के इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका फिर से स्वागत है। आज SSC CGL 2024 के जो पेपर हैं वे जो स्टार्ट हो चुके हैं। आज के तीन पारियों में पेपर हुए थे और पेपर का जो लेवल है वो कुछ हाई लेवल के क्वेश्चंस हैं, मतलब बढ़िया लेवल रहा था आज के जो पेपर हुए थे। उनकी जो अपन चर्चा करें, हम जीके के जो क्वेश्चन है उनके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं कि किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, तो निश्चित है आप ये जो क्वेश्चंस हैं उन्हें ध्यान से देखें जिनके पेपर हैं, क्योंकि मोस्टली जो टॉपिक्स हैं ना वो ज़्यादातर रिपीट होते रहते हैं, उन्हीं टॉपिक्स में से क्वेश्चन आते रहते हैं। ठीक है, तो अपने देखते हैं कि आज के जो पारियां थी, जो शिफ्ट थी, उनमें कौन-कौन से जो क्वेश्चंस है वो आज पूछे गए थे जीके से रिलेटेड। ठीक है, उन्हीं के बारे में हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं, तो सबसे पहले क्वेश्चन ये पहली पारी वाली क्वेश्चन है। तो ये आया था एक तो तमिलनाडु के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तमिलनाडु के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? विकास सर का लाडला स्वागत है। तो तमिलनाडु के जो मुख-, वर्तमान मुख्यमंत्री है वो कौन है? एम स्टालिन। इसका मतलब यही है कि आप जो प्रेजेंट में सीएम है ना उनको एक बार पढ़ लें, ठीक है, उनके नाम पढ़ लें, कौन कौन से सीएम कौन कौन से स्टेट के हैं। दूसरा है 1900 में बिहार के किसान आंदोलन का नेतृत्व, ये थे सहजानंद सरस्वती। सहजानंद सरस्वती ने बिहार में आंदोलन का नेतृत्व किया था। दरअसल सहजानंद सरस्वती ने 1936 में बिहार प्रांतीय सभा का भी गठन किया था। ये दो चीजें याद रख लेना। फिर आगे है जियोग्राफी का क्वेश्चन, तवा नदी की सहायक नदी। तवा नदी की सहायक नदी कौन सी है, किसकी सहायक नदी है, ये पूछा गया था, ऐसे क्वेश्चन ऐसे था। तो नर्मदा नदी की सहायक नदी है कौन सी? तवा नदी। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सुदर्शन झील की मरम्मत किसने करवाई? तो निर्माण तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय पुष्यगुप्त में के स-, ने करवाया, अशोक, रुद्रदामन और फिर स्कंदगुप्त के समय हुआ, लेकिन इसमें ऑप्शन में रुद्रदामन दिया गया था, यानी शक वंश का शासक जो रुद्रदमन था, फर्स्ट था, उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया, मरम्मत की गई थी। फिर क्वेश्चन आया था कि प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की। अब एक पारी में तो आया था किसने की, एक पारी में आ गया कि कब हुई, यह दोनों बार आ गया क्वेश्चन, दो बार रिपीट हो गया आज क्वेश्चन। प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में की गई थी और क्वेश्चन में जो ऑप्शन में जो दिया गया था वो था आत्माराम पांडुरंग। पिछली बार भी CGL में आया था प्रार्थना समाज, ठीक है ना। तो ये आत्माराम पांडुरंग और साथ में महादेव गोविंद रानाडे थे, लेकिन ऑप्शन में केवल यहाँ पे लिखे हुए थे आत्माराम पांडुरंग। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? प्रोजेक्ट टाइगर की जो शुरुआत है वो में की गई थी। ये क्वेश्चन में पूछा गया। नील दर्पण के लेखक, अभी जैसे क्वेश्चन संडे के पेपर में आप देख लेना जीके वाला, नील बंधु के, जो नील दर्पण के जो लेखक है ना, वो उनका नाम था दीन बंधु, यानी दीन बंधु मित्र थे, उनके द्वारा इसे लिखा गया था नील आंदोलन के दौरान जो बंगाल में हुआ था। अभी करवाया था संडे को, और ये भी आज विकास जी सर ने करवाया था, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर वाला, तो यही क्वेश्चन आ गया। ऐसे रिपीट होते रहते हैं तो आप अच्छी तरह से इन्हें ध्यान से देखें। अब इसके अलावा और कौन से हम फर्स्ट शिफ्ट में उनके जो क्वेश्चन हमने देखते हैं और जो फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए थे। इसके अलावा जो क्वेश्चन था कि विश्व मोहन भट्ट को, जो रुद्रवीणा के हैं, विश्व मोहन भट्ट को उन्नीस सौ चौरानवे में कौन सा अवार्ड मिला, ये क्वेश्चन पूछा गया। यानी जो कौन सा अवार्ड था वो मिला था विश्व मोहन भट्ट को उन्नीस सौ चौरानवे में, तो ग्रेमी अवार्ड मिला था। कौन सा अवार्ड मिला था? ग्रेमी, ये पूछा गया। इसके अलावा और क्वेश्चन की अपने बात करें तो ये पूछा गया था कि Time magazine person of the year 2021। अब है ना थोड़े से है ना चीजें 2021-22 से भी पूछी जा रही है, तो ये चीजें ध्यान रख लेना। जैसे Time magazine person of the year ये क्वेश्चन पूछा गया था 2021 में कौन रहे थे, तो कौन रहे थे भी एलन मस्क रहे थे। कौन रहे थे? एलन मस्क, ये रहे थे पर्सन ऑफ द ईयर. एक क्वेश्चन पूछा गया था जो स्टेटिक जीके उसमें से कि लठमार होली कहाँ की प्रसिद्ध है। लठमार होली है ये कहाँ की प्रसिद्ध है, तो ये यूपी क्षेत्र की प्रसिद्ध है, उत्तर प्रदेश राज्य में लठमार होली। और पूछा जाए कहाँ खेली जाती है तो बता देना नंदगांव और बरसाना में खेली जाती है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन पूछा गया। एक क्वेश्चन पूछा गया था पुरस्कार में कि लता मंगेशकर को, लता मंगेशकर जो सिंगर थी, लता मंगेशकर को भारत रत्न अवार्ड कब मिला, यानी लता मंगेशकर को भारत रत्न अवार्ड कब मिला, ये प्रश्न पूछा गया था। तो भारत रत्न अवार्ड इन्हें मिला था 2001 में मिला, यानी भारत रत्न से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया। इसके अलावा जो क्वेश्चन आपके आया था हिस्ट्री में एक क्वेश्चन कि महेंद्र वर्मन कौन से वंश के शासक है, यानी महेंद्र वर्मन, मैंने पहले ही आपको बताया गुप्तोत्तर काल बहुत ही इंपॉर्टेंट हो रहा है आजकल, ठीक है, तो इसी में से पूछा गया था महेंद्र वर्मन कौन से वंश से संबंधित है, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो ये कौन से वंश से संबंधित है भी पल्लव वंश से संबंधित है। कौन से वंश से? पल्लव वंश से। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि राष्ट्रपति की जो पॉलिटिकल में भी तीन चार तीन चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, राष्ट्रपति की जो योग्यता है वो कौन से आर्टिकल में है, यानी ये आर्टिकल पूछा गया था, तो 58 नंबर आर्टिकल में इसकी योग्यता है।
ठीक है, इसके बाद में एक क्वेश्चन पूछा गया था आपके कि जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जो मौलिक अधिकार है ना फंडामेंटल राइट्स में, ठीक है, तो फंडामेंटल राइट्स में जो संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है उसमें जो रिट जारी की जाती है, क्या जारी की जाती है, जो रिट जारी की जाती है वो कौन से आर्टिकल के अनुसार जारी की जाती है, ऐसे क्वेश्चन कुछ पूछा गया था, ऐसा बच्चों ने बताया। तो कौन सा आर्टिकल होता है भी थर्टी टू नंबर आर्टिकल होता है। एक क्वेश्चन हिस्ट्री का और आ गया कि हर्षवर्धन कौन से वंश से संबंधित है, यानी हर्षवर्धन का कौन सा वंश था, तो इसका सही आंसर पुष्यभूति रहेगा। अब ये दोनों एक में भी हो सकते हैं पल्लव वाला, ये बच्चे सही बता नहीं पाए क्योंकि उस प्रकार से मिलान में भी हो सकते हैं इससे, वरना हिस्ट्री के इतने क्वेश्चन नहीं आते हैं, चार पांच चार पांच तीन चार आते हैं, तीन ज्यादा से ज्यादा आते हैं, ठीक है, इसमें ज्यादा दे रखे हैं, ठीक है। तो इस ऐसा भी हो सकता है कि ये दोनों एक क्वेश्चन में पूछ दिए गए हों, ठीक है ना। उसके बाद में एक क्वेश्चन था दाल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, दाल का जो बड़ा उत्पादक राज्य है वो इनमें से कौन सा है, तो उसमें जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य था वो राजस्थान था। ऑप्शन के अनुसार कौन सा आएगा, राजस्थान आएगा। इसके बाद में क्वेश्चन एक और पूछा गया था जो मैं बता रहा हूं आपको कि वर्तमान में करंट जीके से कौन सा आया था कि वर्तमान में जो साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल मिनिस्टर कौन है, यानी विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री। ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया था, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री है ये वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में ये कौन है भी जितेंद्र सिंह है, यानी जितेंद्र सिंह है ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं, ठीक है। इसके बाद में एक क्वेश्चन पूछा गया था इसमें एक और था कि भारत का, ये मैंने आपको कराया भी था स्टैटिक जीके वाली क्लास में, भारत का पहला गोल्फ कोर्स, ये कई बार आ चुका है एग्जाम में, भारत का पहला गोल्फ कोर्स कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका नाम क्या था भी, रॉयल गोल्फ कोर्स, यानी रॉयल गोल्फ कोर्स है ये भारत का पहला गोल्फ कोर्स माना जाता है। तो जो मतलब जो स्पोर्ट्स है ना उसमें से क्वेश्चन आ रहे हैं और अवार्ड्स में से क्वेश्चन आ रहे हैं, डांस वाला नहीं आया अभी आज तो कोई क्वेश्चन, डांस वाला तो नहीं पूछा गया। मैं आपको बोल रहा था डांस के पक्के आएंगे, डांस वाले नहीं आ रहे हैं। और एक आया था स्पोर्ट्स से, बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, यानी बीसीए, बीसीसीआई का जो मुख्यालय है ना ये कौन सी जगह पे है, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो बीसीसीआई का हेडक्वार्टर भैया मुंबई में है। पूछा जाए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1928 में इसकी फाउंडेशन हुई थी, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन पूछे गए थे इसमें, ये क्वेश्चन वो पूछे गए पहली पारी वाले क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, पहली पारी के क्वेश्चन। अब सेकंड शिफ्ट वाले कुछ देख लेते हैं। सेकंड शिफ्ट वाले, सेकंड शिफ्ट वाले एक तो ये था कि भारत का पहला हाई कोर्ट कौन सा है, इंडिया का पहला high court, first high court of India. तो आपको बताइए 1862 में स्थापित किया गया था। सबसे पहला जो इंडिया का हाई कोर्ट है वो कौन सा है अभी, कलकत्ता है।
एक क्वेश्चन पूछा गया था कि अलाउद्दीन खिलजी का दक्षिण में पहला अभियान कौन सा था? तो जलालुद्दीन खिलजी के समय बारह में कहां पे अटैक किया था भी? देवगिरी पर। देवगिरी जो महाराष्ट्र में पड़ता है, यह पहला इसका कंपेन था किसका? अलाउद्दीन। एक पूछा गया, अब है ना पॉलिटिकल में आर्टिकल्स पूछे जा रहे हैं मोस्टली, संविधान सभा का निर्माण कब हुआ, कौन अध्यक्ष है, ऐसे आते ही नहीं एग्जाम में, ठीक है ना। मोस्टली आप आर्टिकल्स को थोड़ा ध्यान से पढ़ लो अच्छी तरह से, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो जैसे आर्टिकल टू फाइव सेवन आ गया, ठीक है, आर्टिकल ही पढ़ो अच्छी तरह से। तो दो सौ सत्तावन नंबर जो आर्टिकल है वो किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है भैया सेंटर स्टेट रिलेशन से, यानी केंद्र राज्य संबंध के, केंद्र राज्य संबंध में संबंधित है। ये प्रशासनिक सुधारों से संबंधित है, किससे भी जो प्रशासनिक होते हैं ना कार्य आपस में, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क से ये रिलेटेड है। इसके बाद में एक अब त्योहार से, फेस्टिवल से कौन सा त्योहार कौन सा आया? सूर्य देव की पूजा कब होती है? वो तो लठमार होली आ गया, अभी आ गया सूर्य देव की पूजा। तो सूर्य देव की पूजा कब होती है अभी? तो ये छठ को की जाती है। आपको पता ना बिहार में छठ पूजा होती है, तो ये सूर्य देव की पूजा से संबंधित है। तो ये क्वेश्चन भी इसमें पूछा गया था, ठीक है। इसके बाद में एक और है कौन सा भी, पीलिया शरीर के कौन से अंग को इफेक्ट करता है, यानी बॉडी का कौन सा पार्ट है जिसे पीलिया इफेक्ट कर देता है। तो पीलिया कौन से को इफेक्ट करता है? अभी लीवर को करता है, यानी लीवर है ना उसे प्रभावित कर देता है पीलिया। इसके बाद में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जीएसटी के लिए कौन सी समिति थी, यानी जीएसटी के लिए जो कमेटी थी ना उसके बारे में इसमें पूछा गया था, तो वो कौन सी समिति थी भी? केलकर समिति। कौन सी समिति थी? केलकर। एक क्वेश्चन और पूछा गया था स्पोर्ट्स से इसमें कि जो गगन नारंग है, कौन भाई? गगन नारंग। क्वेश्चन क्या था आपका? गगन नारंग ने ओलंपिक में कौन सा मेडल जीता था? अभी ओलंपिक से सारे मेडल पढ़ लेना जो इंडिया ने जीते थे, ध्यान रख लेना है, ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। गगन नारंग ने ओलंपिक में कौन सा मेडल जीता था, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो गगन नारंग के द्वारा जो मेडल जीता गया था वो कौन सा था भी? गगन नारंग ने जीता था कांस्य, ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ठीक है। इसके बाद में एक क्वेश्चन जियोग्राफी का था जेट स्ट्रीम के बारे में, यानी जो जेट स्ट्रीम है ना उसके बारे में पूछा गया था, जिसे उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम कहते हैं, जिसे उष्ण कटिबंधीय जो ईस्ट जेट स्ट्रीम है, उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम कहते हैं।
ठीक है ना। ये पूछा गया था कि जब आ, समर आती है यानी गर्मी आती है तो ये भारत में कितनी होती है, तो कहाँ पे होती है भारत में, ये पूछा गया था। तो चौदह डिग्री नॉर्थ में होती है। यानी ये पूछा गया था कि जो जेट स्ट्रीम है इसे उष्ण कटिबंधीय पूर्वी कहते हैं, ये गर्मी के दिनों में भारत में कहाँ होती है, ये पूछा गया था। तो याद रखना है चौदह डिग्री कहाँ पे होती है, ये उत्तर में होती है, नॉर्थ में होती है, ठीक है। इसके बाद में एक क्वेश्चन पूछा गया, सुप्रीम कोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले ही बता रखा है आपको, अच्छी तरह से पढ़ लेना सुप्रीम कोर्ट को, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की बात करें, अभी इंग्लिश का इसके बाद में हो जाएगा बेटा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के बारे में पूछा था, सुप्रीम कोर्ट का जो जज होता है ना उसके वेतन के बारे में, सैलरी के बारे में दिया था, कौन सा आर्टिकल है। तो सुप्रीम कोर्ट वाले भैया सारे आर्टिकल पढ़ लेना एक बार अच्छी तरह से, यदि आपको अच्छी तरह से तैयारी करनी है तो, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट का क्या है। इसके बाद में क्वेश्चन पूछा गया था इसमें कि सिडबी का मुख्यालय कहाँ पे है, ठीक है, लखनऊ। कहाँ पे है? लखनऊ में है सिडबी का मुख्यालय, ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये सर आपको कई बार करा चुके हैं इकोनॉमिक्स वाले सर, तो ये क्वेश्चन भी आ गया था, देख लो एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन था इसमें कि 1930 में, 1930 में जब फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था, यानी स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, 1930 में जब फ्रीडम स्ट्रगल यानी स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, तब चटगांव में छापा मारा गया था। चटगांव में क्या था भी, वेपन बनाए जाते थे, एक फैक्ट्री लगी हुई थी, वहां पे एक रेड पड़ी थी और उस रेड में कौन से क्रांतिकारी थे, तो याद रखना है मास्टर सूर्य सेन थे। यानी मास्टर सूर्य सेन उस समय यहाँ पर रिवोल्यूटर थे, क्रांतिकारी थे, जब यहाँ पे छापा मारा गया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। स्वागत है कमल। इसके बाद में क्वेश्चन पूछा गया था, अब ये डांस वाला क्वेश्चन अभी आ गया भाई, तो वो फर्स्ट शिफ्ट में डांस का कोई क्वेश्चन नहीं आया था, तो इसमें आया था कि जो गोविंद नृत्यालय यानी जो गोविंद डांस सेंटर है ना, उसकी स्थापना किसने की थी, यानी गोविंद डांस सेंटर के जो फाउंडेशन है वो किसने की थी भी, तो ये किसने की थी भैया, बिरजू महाराज जी ने की थी। जो कथक नृत्य के माने जाते हैं ना बिरजू महाराज, उनके द्वारा इसकी फाउंडेशन की गई थी। इसके अलावा इसमें एक और पूछा गया था, कोई विद्युत प्रवाह की दर से संबंधित था, ठीक है ना, विद्युत प्रवाह की दर, ये साइंस का कोई क्वेश्चन पूछा गया था। एक पूछा गया था जो लू होती है ना लू, उसकी डायरेक्शन कौन सी होती है, तो लू की डायरेक्शन कौन सी होती है, वेस्ट से ईस्ट होती है, यानी पश्चिम से लेकर कहाँ पे होती है, पूर्व में होती है। किसकी दिशा भी ये होती है यहाँ पर लू की दिशा। तो ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया था।
उसके बाद में अपने बात कर लेते हैं थोड़ी थर्ड शिफ्ट की। तो थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था कि अकबर का रेवेन्यू मिनिस्टर कौन था, अकबर का राजस्व मंत्री कौन था भी अकबर का राजस्व मंत्री, ये तो आप अच्छी तरह बता सकते हो, टोडरमल था। कौन था भी? टोडरमल। तो ज्यादातर अकबर में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक आर्टिकल 77 वाला पूछा गया था, आर्टिकल 77 वाला पूछा गया था, जिसमें आपको पता है कि जो मिनिस्टर वगैरह होते हैं ना, उन्हें कार्यों का बंटवारा करता है ना राष्ट्रपति, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, कोई सत्य असत्य था। एक पूछा गया था रोलेट एक्ट के बारे में, रोलेट एक्ट है ना ये कब पास हुआ था, तो 1919 में पास हुआ था, 1919 में। एक जो क्वेश्चन था वो था दरअसल नोआखाई त्योहार, एक फेस्टिवल दिया था नोआखाई फेस्टिवल।